हाँ जी स्टूडेंट्स, आज असी अपनी बार्मी क्लास दे, सेक्शन दा चीमा एसे, टू जेंटलमेन ओ विरोना, जिसनों के एजे क्रोनी ने लिख्या हुया है, औस दे असी लॉंग आंसर टाइप क्वेस्टन कवर कर जा रहे हां, एहे साथा इस चैप्टर दा चोथा वीडियो हुएगा, फुल एक्सपलानेशन हतिया नाल सिस समझ सागदेूं, ताहिं आज वाला वीडियो समझा जा सागदा है, चैप्टर दी, सेक्ट वीडियो दे विच मैं इस दिया टेक्स्टल एकसरसाइज लूशन ज इनाल डिसकस कितिया नि जिनने दिए विच वह पहली exercise इस वोकेबलेरी प्रैक्पिस दी है जिस दे विच वर्ड्स देया के प्रिफिक्स लगा के ओना दे ओपोजिट वर्ड्स में समझाए सी तो नो सेकिंड जड़ी एक्ससाइज देया उस विच कुछ सेंटेंसिस हैं स्टुडेंट्स एसे चैप्टर दा तीसरा वीडियो इस चैप्टर दे शौट आंसर टाइप क्वेस्टन दे बेस्ट है इस चैप्टर दे एंड विच तो आनू टोटल 11 शौट आंसर टाइप क्वेस्टन देते हुए ने ता मैं इस वीडियो दे विच इना सारे 11 प्रशना दे उत्तर बहुती सिंपल सेंटेंसिज दे विच फ्रेम करके तौनू समझाये ले हारली इक या दो सेंटेंसिज विच एदा अंसर है ता मनों उमीद है कि तुसी ये वीडियो ज़रूर देख्या होएगा जे कर नहीं देख्या ता मैं उपर इस दा लिंक पानू प्रवाइड का रहे हा हा ते अपील करांगा कि तुसी इस लिंक ते जाके सारा विडियो देख्यो ता स्टूडेंट्स अपनी बुक विच इस चैप्टर दे एंड दे विच जड़ी सेकंड एक्सरसाइज है ओस दे भी साड़े को ले लॉंग आंसर टाइप क्वेस्चन ने जिना विचों एक है के यसी दोना लड़कियां दा निकोला ते जकोपो ने उना दा ब्रीफ क्रे क्या दा जनम होया अतियोना दा बच्पन गुजरिया ता ये टोटल तिन वड़े क्वेस्चन ने तिन इही बड़े इंपोर्टेंट ने इना तिना दे विचों ही कोई भी क्वेस्चन एक्जाम दे विच आ सागदा है ता स्टूडेंट्स मैं जो आंसर त्यार किता है उस विच एहे तिनना दा आंसर शामिल है ता जे एक्जाम दे विच्चों इना तिनना दे विच्चों कोई भी क्वेस्चन आंदा है ता तुसी एही बड़ा आंसर लिख सागदेंग। स्टूडेंट्स से बड़ा ज़रूरी है कि जेकर आसी ऐसे टाइप या लॉग अंसर टाइप क्वेस्चन करन जा रहे हैं ता सानू माइंड मैप दा पता होवे ताहके साथे कोल ओ पॉइंट्स मुझूद होन जिसना आसी अपना आंसर डिवेल्प कर सागदेंग। क्योंके टू जेंटल्मेनों विरोना एजे क्रोनीन दा लिख्या होया है असी उसनों सेंट्रेच लिख्या है उन ए जड़ा चेप्टर है एही दो ब्रदर्स निकोला जेकोपो ते उना दी पैन लूसी आ बारे है एक्चुली पूरे ऐसे दे वीची टोटल पंच करेक्टर जान दे ने दो में परा निकोला जेकोपो ते उना दी पैन लूसी आ दी है ते एक साथे नरेटर ने एजे क्रोनीन ते एक उना दा फ्रेंड है लूजी जो अना दा ड्राइवर भी है ते सानू बच्चों यह भी पता है के तिन्ने पैन परा होमलेस ने अते ओर्फंज ने हमलेस मतलब इन दा करनी है असी जान दे है के सेकिंड वर्डवार दे दुरान एक बैम दे फटन करके इन दा कर सारा नश्ट हो गया सी एना दी मदर दी पहला दी ओगवी है ते फादर साब दी भी डैथ है ने जोके एक वदिया सिंगर सी उना दी डैथ हुई उसे होफ फूल ने के साठा फ्यूचर चंगा हुएगा फ्यूचर दे विच साड़ी सिस्टर ठीक होजेगी पते इसे करके वह बहुत ज्यादा सखत मेनत भी कर देने सानु पूरा ऐसे समझ के यह भी पता लाग दे के वना दी जड़ी पैन है लूसिया शी सफ्रिंग फ्रॉम ट्यूबर क्लोजीज ओफ स्पाइन तरीड दी हटी दे विच जड़ी टीबी हो जान दी है उस तो हो पीडिता है लूसिया जिस दे करके उख प्रॉपर चल नहीं सकती हड़ी नहीं हो सकती सिरफ बैठी हो रहन दी है सानु पता है कि वह एक पलेटा पिंड है जो के विरोना तो थोड़ी दूर है ते उस हॉस् होस्पिटल दा खर्चा मेनत करके हो होस्पिटल दा सारा खर्चा पे कर रहे है उन स्टुडेंट्स इस ऐसे तो सानु पता लग दे कि जड़ा वड़ा पराय है एल्डर ब्रदर ओ है निकोला ते निकोला बहुत ही लविंग है प्यार कर दे अपने प्रानों भी छोटे प् दे मोड़ें दे सिरा के सुता प्या होंदा है आप हो जागदा होंदा है तो पता लागदा है कि अपने छोटे प्राधी के निकेर कर दा है अते हो रिस्पॉंसिबल भी है रिस्पॉंसिबल दा मतलब जिम्मेवारी समझदा है वड़ा हलाके एक साली वड़ा है अपने प् जेकोपो राइटर नू कहनदा है कि सानू तुसी संडे नू इस वारी पलेटा लेके जाओ ता ओह इस गल देनाल खुश नहीं हुंदा उन असी गल कर दे चोटे परादी यंगर ब्रदर जिस दा नाम है जेकोपो ओह फुल ओफ लाइफ है और अल्वेस स्माइलिंग फुल ओफ लाइफ दा मतलब जिंदगी नू एज़ॉय करदा हुँ और ओह हमेशाँ स्माइलिंग फेस चरहनदा है चैप्टर दे विचे आया सी कि एक कोजी फिक्स्ट स्माइल रहन दी है पेस ते हमेशा उस दा चेरा खेड़े आ रहनदा है तो माइलिंग चरहनदा है कदे दुखी नहीं हुनदा और बहुत ज़्यादा जिंदगी नू ओह उन्ज़ॉय भी करदा है सानु यह भी पता लागदा है कि वो अपने वड़े पर आनालों थोड़ा ज़्यादा इक्स्ट्रोवर्ट है ता इक्स्ट्रोवर्ट दा मैं तो नू मेनिंग दसे आसी चैप्र दे विच कि थोड़ा जा हो खुल के गाल करदा है हलाके जड़ा वड़ा परा निकोला ओ थोड़ा ज़ा इंट्रोवर्ट है कि वो खुल के गल नहीं करदा सानु पूरा ऐसे समझ के पता चालदा है कि दा मैसेज ओफ लव, डिवोशन, एंड सेक्रिफिकेशन कि जड़ा ऐसे है एहे प्यार, समर्पन, अते बलिदान देस नहेनू संडे तक पहुचानदा है देखो सानु पूरा ऐसे पढ़के पता चलदा है कि दो मैं परा क्यों एननी ज़्यादा मैनत कर रहे ने एक सस्पेंस शुरू ची बन जानदा है ऐसे दे एजे क्रोनीन देखके बड़ा हिरान होंदा है कि वो सारा दीनी लगे रहे ने, कम कार्च रूजे रहे ने वो एनना पैसा करनगी की वो क्वेस्चन भी कारदा है दुने परावानू ते दो मैं परावस्दा आंसर टाल दिन देने लेकिन बाच ची सस्पेंस किलियर होंदा है कि हो सारी मेनत अपनी पैंड दे लाज दे लई कार रहे ने पैथो पता लादा है कि फैमिली वैल्यूज नाल वो किने ज़्यादा जूड़े होए ने ते सनु भी इसनिहा मिल दा है कि यसी भी अपनी फैमिली नाल लोमी जूड़के रहिए जिस तरहों अपनी जुमेवारी अपनी वड़ी पैंड दे प्रती समझ रहने सनु भी अपने प्रवार दे मेंब्राम प्रती अपनी जुमेवारी समझनी चहीं दिया ता यह मैसेज सानु सार्यानू इस ऐसे वलों मिल दा है स्टुडेंट्स मैं प्लस वन अते प्लस टू क्लासिज दे जनरल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाये हुए हान इना वीडियोज नू देखन दे ले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपक सूध लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट वीचाई पहली साइट दे दीपक सूध दे जाके क्लिक करो इस तरह तुसी चैनल ते पहुँच जाओंगे जित्थे तुसी वीडियोज दे एक सेक्षन देखोंगे वीडियो से क्लिक करो तो अनू मेरियां बनाया हुए हान सारियां वीडियोज तो अनू मिल जानगियां इसते तुसी जाके जदो फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ताथ उन्हों क्लास 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जानगियां इसे तरह तुसी बाकी क्लास 11 उन्हादी प्लेइलिस्टे जाके सारियां वीडियोज प्रापत कर सकते हों ते इसे तरह में class 11, class 12 दे your grammar लिए लिस्ट बनाई हुई है ता वह सारी लिएफ भीडिव्व से प्रापत हो जान गिया यह प्लेजिट इंग्लीश इलीक्टिव class 11 दिवी है आते उस दे विच तो नो सारी हैं क्लास 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जानगे हैं ता मैं तो नो सारे हैं आपील करदा हैं कि एक वार तुसी दीपक सूथ लव लर्निंग टूली चैनल ते जरूर विजट करो स्टुडेंट माइन मैप करन तो बाद असी हुन अपने में लॉंग आंसर टाइप क्वेस्टेन वाल आंदेयां इस दा जड़ा मेंन क्वेस्टेन बच्चों बांदा है दा थीम ऑफ दा चैप्टर तू जेंटलमैन ओ विरोना हलाहके आसी टेक्स्ट बुक वाले बड़े कौेस्चनस देखे थी ओस दे वीच राक्ताइप क्रेक्टर स्केश आते जना हलात वीच उना वीच ऻना धा जनम होया ते ओह बड़े होया उस दे बार यख साननू कौेस्चन है लेकिन मैं पहले हैं दास को किया के एस आंसर दे विच लिखने है students, ते capital letters दा जरूर क्या लखने है, इसे तरह A.J. Kronin दे spellings त्यान रखने ने, capital letters दे small letters दा त्यान रखने है. This essay is based on this theme that we should face the misfortune of life boldly. पूरा essay, इस theme ते based है, इस theme ते अदारित है, के सनु अपनी जिन्दगी दिया, ओखिया कडियानू, बहुत ही निडर्ता दे नाल, होंसले दे नाल, समना करना चाहिएंदा है. देखो, जिन्दगी इच ups and downs बेटा आंदे रहनदेने, कदे सुख आंदे ने, कदे दुख आंदे ने, लेकिन जिए गर दुख आंदेने, ता सनु निडर्ता दे नाल, पूरे होंसले दे नाल, ओना दा समना करना चाहिएंदा है, निकोला ते जिकोपो एही सिखांदेने. This message is conveyed through the life struggle of two brothers. उन्ने जड़ा message है, केड़ा message के सनु अपनी जिन्दगी विच दुखांदर्दा दा समना होंसले नाल करना चाहिएंदा है, एह message साड़े तक पहुंचाया जानदा है, कॉन्वे, कॉन्वे दा मतलग सनिहा पुचावना, एक किमें पुचाया जानदा है, दो दोने लड़कियां दा नाम किया जी, निकोला अते जकोपो, ता निकोला अते जकोपो दे बेटा स्पैलिंग्स दे आनल पाने है, कैपिटर लेटर जा जरूर ख्याल करना है, कई स्टुडेंट्स जदों किसे दा नाम पन देने, वो स्मॉल लेटर देनाल शुरू कर देने they become homeless and orphans in their childhood, बशपन दे विच्छी in their childhood, अते देर दा मतलब निकोला ते जकोपोतों है, अपने बशपन दे विच्छी ओहो बेकर हो जान्देने, homeless दा मतलब बेकर, अते ओर्फन हो जान्देने, ओर्फन दा मतलब हो दा बच्चे हो, यतीम, यतीम उस बदकिस्मत बच्चे जिस्दे माबाब दा साया, उस दे सिर्टो जल्दी उठ जान्देने, एस अनुपता लगदे है, ऐसेच, कि जदों वल्डवार दे दोरान, ओना दा कर, किसे बउम दे करके नष्ट हो जान्दे, ते उस दे विच करता नष्ट होंदे ही होंदे, ओना दे फादर दी भी डे अपने फ्यूचर दे प्रती, ओहो आसवंद ने, अबाउट डियर लाइफ, अपनी जिन्दगी दे प्रती, कि हाँ, कदे चंगा समा भी आओगा, ऐसे करके वनी मेनत कर रहे ने, आज जो बहुत ओके ने, लेकिन फेर भी जिन्दगी दे प्रती आसवंद ने, कि चंगा सम भी आओगा, जे कर आसी इसे तरह मेनत कर दे, जारी रखांगे, तब चो ये बहुत वदिया सनिहा है, कई वरी इंसान एहजे हलातां तो कबर आके, बहुत बड़े-बड़े गल्द फैसले ले ले लेंदा है, लेकिन देखो, बच्चेया ने कोई भी ठगी ठोरी दा काम न स्टार्ट किता, उननने कोई ऐसा कम नहीं किता, कि जिसनल जिन्दगी प्रती उननों पश्तावा होवे, सगो जिन्दगी प्रती आस वन देने, दे डू नोट बिकम बैगर्स, जदो हो छोटे हुंदे ही बेकर होगे, यतीम होगे, ओ हो बैगर्स नी बने, बैगर्स आ मतल पूट भी विच्चे, ये सारे कम हो सारा दिन कर देने सी, इस तो इलाबा भी ओ बहुत सारे कम कर दे सी, असी देखिया है के हो टूरिसली गाइड़ दा कम भी कर दे सी, बोथ अफ देम वर्ग हार्ट फोर दा ट्रीटमें देर सिस्टर, फो वाज सफरिंग फ्रूम थीबी दो में जने, बोथ अफ देम, बोथ अफ देम दा मतलब निकोला ते जे कोपो नो किया गया है, वर्ग हार्ट बहुत ज्यादा सखत मेनत कर दे सी, कादेली अपनी पैन, अपनी पैन दे इलाज लई, एथे देर दा मतलब, निकोला ते जे कोपो तो है, अपनी पैन दे इला and devotion, their sister Lucia survives. ता उना दे प्यार, बलिदान, अते समर्पन दे करके due to, due to दा मतलब हुन दे students, दे करके, किसे चीज दे करके, उन्हों अपा due to कहने हैं. love दा मतलब प्यार, sacrification दा मतलब बलिदान हो गया, अते devotion दा मतलब समर्पन हो गया. एना तिना चीज दे करके, उन्हों अधी पैंड बच गई. नर्स ने कहा सिगा ना, के सानुपूरी उमीद है के आणवाले समय दे विच्चो हो वाक भी करेगी, अते डांस भी करेगी. दा एल्डर ओव दा टू ब्रदर्स, निकोला इज लवींग, केरिंग एंड रिस्पोंसि09 बौय। उन्हों दोमे प्रवान दे विच्चो वअद्डा कुन है जी निकोला, निकोला लवींग है, प़ार करनौल आ पset पहलनी केर करनौल आ अपने प्रादी लोगवाल है, labour hours by evening. He often let his little brother sleep on his shoulders, वो अक्सर अपने छोटे प्रानू, अपने मुड़े हां ते से हराखे सोन दी इजाज़त भी दे दन्दा है, आप जागदा रहं। लेकिन उस दाप्रा जेकर सोना चाहे ताँ उखो इस दे मुड़े ते से लाखे सो जान दै है। दो दो में प्रा रात नू बारा वजे बस दी वेट कर रहे हूं देने He does not want sympathy and keeps his problems as a secret उन ए जड़ियां लाइना दे विछ ना पा निकोला दा करेक्टर स्केच डिसकस केता है जो के तोड़े वड़े क्वेस्टन च उच्छे आ गया है ओहो हमदर्दी नहीं चाऊंदा He does not want sympathy, sympathy दा मतलब हमदर्दी आते अपनियां problems नू as a secret पेद वजो जारी रखना चांदा है याद करो जदो प्लेटा जान दे लई राइटर त्यार हो जांदा है के हां मैं तो नो दोवान नू इस संड़े लेके जाऊंगा ता Nicola खुश नहीं होंदा ते बाद वीच हो जरूर मन जानदा है क्योंके ओ अपनियां problems नू discuss नहीं करना चांदा ओ आप मिनत करके अपनियां problems नू खतम करना चांदा है ये सारी यां lines है Nicola दे क्रेक्टर स्केच लिख सा देया इस तो बाद students मैं Jacoppo दे क्रेक्टर स्केच दिया है कुछ lines लिखिया ने His younger brother Jacoppo is full of life उन उस दा जड़ा चोटा परा है younger brother मतलब चोटा परा उस दा नाम है Jacoppo और जिंदगी नाल परेया हुया है full of life दा मतलब ए हुंदा है जदो कोई इंसान जिंदगी नो बहुत ज़्यादा प्यार करदा है जिंदगी नो इंजवाय करदा है उसनों सी कहने है He has always a beautiful smile on his face हमेशा उस दे चेरे ते इस दे चेरे ते Jacoppo दे चेरे ते Jacoppo दे चेरे ते हमेशा एक खूब सूरत smile टिकी रेंदी है हमेशा उस खूश रहन दे He is more talkative than his brother उस अपने प्राणालों ज्यादा गलडी है Talkative दा मतलब गलडी जेकर तुसी पूरा एसे देखो बचे उ ता Jacoppo ज्यादा extrovert है extrovert दा मतलब उस खूब के गलड़ कार दे अपने दिल्दियां गलां भी 10 देन दे ओ जी हानी सोच़दा जी में उस दा बड़ा निकोला सोच़दा है के मैं अपनी याँ प्राणालों सीक्रेट रखना है ओ ऐसा नहीं है इस तो सानु पता लगदा है के ओ ज्यादा टॉकटिव है More talkative तै थे more आपा डिग्री लगाई है जी एजेक्टिव दी More talkative than his brother हमेशा second degree दे नाल देन लगदा हुंदा है था त्यान रख्यो Their story tells us their strength of characters उना दोना प्रावादी जड़ी कहानी है उसानु दस दी है के उना दा क्रेक्टर किना strong है किना मजबूत है किने मजबूत क्रेक्टर दे मालक ने उने वड़ियां वड़ियां गल्ला उने परवार नाल हो गियां लेकिन उना ने दिल नहीं हरया अते जिंदगी देनाल ओहो लड़ रहेने जूज रहेने अते पूरी मिनत कर रहेने तो पता लगदा है क्योंकि इने strong ने They face all the challenges of the life with great craze and determination ओहो समना कर देने and determination अते संकल्प देनाल यह उना ने एक संकल्प लेया होया है कि जिंदगी ना लड़ना है जिंदगी दियां मुसीबता ना लड़ना है हार नी मननी अते अपनी पैन दा इलाज करवा के पैन नो पैरा दे खड़े करना है ते उसनो उसने ड्रीम वाल लेके जाना है ता स्टुडेंट्स उमीद है कि तानु एह सारा essay type questions समझ आ गया होएगा मैं फिर भी चाहांगा कि जेकर तुसी इस chapter दी full explanation दी analysis देख लोँ ता एह essay type questions दानु ज्यादा वदिया तरिके नाल समझ आएगा मैं उसे links तौनो प्रवाइड कर रहे है देनाल ही इस essay दे short answer type questions दे भी link तौनो प्रवाइड कर रहे है फिर किसे होर chapter देनाल मिल दे हैं जी तनवाद